ब्रह्मा विश्णु महेश को इश्वर नहीं मानूँगा, कृष्ण राम को इश्वर नहीं मानूँगा, किसी देवी देपता को नहीं मानूँगा और ना ही उनकी पूजा करूँगा। ऐसी शपत काफी लोगों ने मिलकर दिल्ली में ली है। इस समारों में धर्म परिवर्तन की शपत ले गई है जैसे हिंदु लोग बोध धर्म में चले गए बोध धर्म में एक नास्तिक धर्म है और बोध धर्म में भगवान में विश्वास नहीं किया जाता हाला कि बुद्धा भी भगवान विश्णू के ही अवतार है और बोध धर्म में भगवान का मतलब है जो व्यक्ति पापों से मुक्त हो चुका है इसलिए ये लोग बहुत meditation तपस्या करते हैं और बोधी सत्व बनने का प्रयास करते हैं और धेरे धेरे पाप खतम करके ये भगवान बुद्ध बन सकते हैं पर हमारे सनातन धर्म के अनुसार ऐसा नहीं है हम भगवान नहीं बन सकते हैं भगवान अगर आ गया तो हम सिरफ चिंगारी हैं शास्त्र बताते हैं जो धर्म आपको भगवान के बारे में बताता है भगवान तक कैसे पहुँचना है और भगवान और आपका क्या संबंद है ये बताता है वो धर्म बिल्कुल सही है कल्यू की शुरवात में भगवान बुध ने अफ्तार इसले लिया क्योंकि लोग नास्तिक होते जा रहे थे शास्त्रों का इस्तमाल करके निर्दोश जानवरों की बली दे रहे थे तो भगवान बुध ने शान्ति और अहिंसा का प्रचार किया पर पूरे शास्तरों को गलत नहीं बताया और समय के साथ साथ बहुत धर्म दुनिया भर में फैलता गया और नास्तिक वाद फैलाता गया